आज मैं आपके साथ गेहूं के आटे की biscuit की recipe शेयर कर रही हूँ। हमने इसे बिना मैदा, बिना oven के बनाया है। बहुत ही खस्ता biscuit बनकर तैयार होते हैं और गेहूं के आटे से बने हैं, इसलिए हेल्दी भी है। आप इन्हें एक बार बनाकर पूरे महीने स्टोर करके रख सकते हैं। हेलो दोस्तों, मैं Lata patel स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल cook with Lata patel में। आज मैं आपके साथ गेहूं के आटे के biscuit की recipe शेयर कर रही हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए बनाते हैं गेहूं के आटे के biscuit. गेहूं के आटे के biscuit बनाने के लिए सबसे पहले हम एक परात में लेंगे गेहूं का आटा। हम एक बड़ी कटोरी गेहूं का आटा ले रहे हैं। नॉर्मल जो हम रोटियों बनाने में यूज़ करते हैं वही वाला आटा लिया है। बस आटा थोड़ा दरदरा हो तो biscuit ज़्यादा खस्ता बनकर तैयार होती है। अब हम लेंगे एक छोटी कटोरी से आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा हमने सूजी लिया है, इसे डाल लेते हैं। सूजी डालने से biscuit बहुत ही खस्ता बनेगी, लेकिन पूरी तरह से आपकी चॉइस है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, नहीं डालिए। अब हम इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा। हमने नारियल के गोले को घिस कर ले लिया है। अगर आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट है तो आप वो भी ले सकते हैं। आधा चम्मच इलायची का पाउडर डालेंगे, इससे फ्लेवर और खुशबू दोनों ही बहुत बढ़िया से आएगी biscuit में। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमने सारी चीज़ों को मिला लिया, तो इसे रखते हैं और एक हमने बाउल ले लिया है। इसमें हम डालेंगे एक कटोरी चीनी। हमने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया था, एक बड़ी कटोरी, तो एक छोटी कटोरी हमने चीनी लिया है। इसमें हम डालेंगे आधा कप से भी कम है दूध। आप दूध की जगह पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दूध से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो हम इसमें दूध डाल रहे हैं और अब थोड़ा मिला लेते हैं और इसे रख देते हैं साइड में। अच्छा, यहाँ ना ध्यान देने वाली बात है कि हमें चीनी को घोलना नहीं है दूध में, चीनी साबुत ही रहनी चाहिए। जब ये चीनी साबुत रहती है तो biscuit में बहुत अच्छा सा क्रंच आता है और दिखने में भी बहुत ही सुंदर दिखती है। इसलिए हमें दूध भी नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला चाहिए, गर्म दूध नहीं लेना है। तो इसे रख लेते हैं साइड में और अब ये आटा ले लेते हैं जो हमने मिलाकर तैयार किया था। इसमें हम डालेंगे घी। हमने एक कटोरी घी लिया है। घी हल्का गुनगुना चाहिए हमें। अब अच्छी तरह से इसमें मोयन लगा लेते हैं। आप घी की जगह तेल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मीठी biscuit बना रहे हैं तो इसमें घी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। बाकी आपकी चॉइस है, अगर आपके पास घी नहीं है या आपको पसंद नहीं है तो आप इसमें तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब बढ़िया से इसे मिक्स कर लेते हैं, मोयन लगा लेते हैं ताकि इसके कण कण में अच्छी तरह से मोयन लग जाए। देखिए मोयन लगा लिया, मुट्ठी बन रही है, बिखर नहीं रही है, मतलब कि परफेक्ट मोयन लगकर तैयार हुआ है। अब इसमें ये दूध डालेंगे, दूध और चीनी जो हमने मिलाकर रखा था, इसे डालते जाना है और इसे मिक्स करके बांध लेना है। अच्छा, यहाँ पर ना एक और बात, ये अच्छी तरह से बंधेगा नहीं, मतलब कि जैसे हम आटा गूंथते हैं वैसा हमें इसे गूंथना भी नहीं है और ये वैसा गूंथेगा भी नहीं, बस हमें इसे बांध लेना है अच्छी तरह से।
चीनी हमने साबुत डाली है ना, इसलिए भी ये अच्छी तरह से बंध नहीं पाता है और हमें इसे गीला बांधना भी नहीं है, बहुत ज़्यादा नरम नहीं बांधना है, एकदम सख्त डो बनाकर तैयार करना है। तो देखिए इस तरह से हमने इसे बांध लिया, इकट्ठा कर लिया है। थोड़ी सी मेहनत लगती है इसे बांधने में, क्योंकि चीनी वाला डो है इसलिए थोड़ा सा मेहनत लगती है इसे, और थोड़ा हार्ड भी बनता है ये डो, इसलिए भी मेहनत ज़्यादा लगती है। तो बांध लिया हमने इसे। अब इस तरह से करके इसे गोल कर लेते हैं और देखिए अब इसका पेड़ा जैसा बना लेंगे रोटी बनाने के लिए। अब इस लोई को पाटे पे रखकर हमें बेल लेना है, मोटी रोटी बना लेनी है। ये किनारों से फटता है क्योंकि डो बहुत ही हार्ड है, इसलिए ये किनारों से इस तरह से फटता रहेगा। तो इसे प्लेन करते रहना है और हम इसके रोटी बना लेनी है। हमें मोटा ही रखना है, बहुत मोटा रखना है इसे। जैसी हम मार्केट से biscuit लेकर आते हैं उस जैसी, मतलब उतना ही मोटा रखना है। तो बस इस तरह से फैलाते हुए, बांधते हुए, जमाते हुए इसकी रोटी जैसी बना लेंगे। तो देखिए बन गई रोटी। अब इसे कट कर लेते हैं। देखिए ये हमने छोटी डिब्बी का ढक्कन ले लिया है। आप चाहे तो इसे कटोरी से भी कट कर सकते हैं, छोटा सा ग्लास हो उससे भी कट कर सकते हैं, या फिर मार्केट में biscuit कटर मिलते हैं वो हो आपके पास तो उससे भी कट कर सकते हैं। तो इस तरह से दबाते हुए इसे कट कर लेना है। देखिए हमने कट कर लिया और जो ये किनारों में बचा हुआ भाग है इसे हम निकाल लेते हैं। इसे हम जब दूसरी रोटी बनाएंगे तब यूज़ कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमने इसे गोल शेप में बनाया है। आप अपने पसंद के हिसाब से इसका शेप रख सकते हैं, चाहे तो चौकोन शेप भी बना सकते हैं जैसा हम मार्केट से लेकर आते हैं। तो देखिए इस तरह से बना लिया। अब हम इसमें डिज़ाइन डाल लेते हैं। इस तरह से चाकू से हमने इसमें डिज़ाइन बना लिया। देखने में थोड़ा अच्छा लगता है। चाहे तो आप इस तरह से प्लेन भी रख सकते हैं, डिज़ाइन अगर नहीं डालना है तो इसी तरह से रख लीजिए। तो हम सारी ही इस तरह से बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए हमने बनाकर तैयार कर लिया। चलिए अब इन्हें फ्राई करते हैं। तेल हमने गर्म होने रख दिया था। मीडियम गर्म चाहिए हमें तेल biscuit फ्राई करने के लिए। तो डाल लेते हैं इन्हें और फ्राई कर लेते हैं। हाई फ्लेम पर या बहुत ज़्यादा गर्म तेल में इन्हें फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये अंदर से कच्ची रह जाएगी। ऊपर से तो लाल हो जाएगी, कलर चेंज हो जाएगा, लेकिन अंदर से कच्ची रह जाएगी। ये थोड़ी सिक चुकी है तो पलट लेते हैं और अब गैस का फ्लेम लो करके हम लो फ्लेम पर इन्हें सेक लेंगे। लगभग 10 से 12 मिनट लगते हैं इन्हें सेकने में। लो फ्लेम पर अच्छी तरह से सेकने देना है जब तक कि ये हल्की रेड ना हो जाए, डार्क ब्राउन ना हो जाए, तब तक सेक लेते हैं। बिना oven बिना मैदे के आप इसे बनाएंगे। गेहूं के आटे से हेल्दी भी होती है, टेस्टी भी होती है और एक बार बनाकर आप इन्हें पूरे महीना स्टोर करके रख सकते हैं। आप बच्चों को दीजिए इसे, ये बहुत अच्छी लगती है खाने में, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। तो देखिए सिक चुकी है, बहुत अच्छा सा कलर आ गया इनमें। तो बस अब निकाल लेते हैं और ये हमारी गेहूं के आटे की खस्ता biscuit बनकर तैयार है।
आप इस तरह से गेहूं के आटे के biscuit घर पर बनाकर तैयार करिए, बच्चे मार्केट से लाना भूल जाएंगे। ट्राई ज़रूर करिएगा गेहूं के आटे की इस biscuit की recipe को मेरे तरीके से। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो मिलते हैं नए recipe वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।